अशुद्ध वस्त्र का प्रयोग न करें सोते समय। अब देखो, ये भी बहुत बड़ी बात है, ध्यान से सुनना। अगर आप जिस स्थान पर सो रहे हैं, जिस वस्त्र के ऊपर सो रहे हैं, अगर वो वस्त्र अशुद्ध है तो आपके मन की स्थिति भी अशुद्ध बनी रहेगी। आप सोने के बाद भी चैन से सो नहीं सकोगे। आपके स्वप्न गंदे गंदे होते रहेंगे, उल्टे सीधे स्वप्न आएंगे। क्यों? क्योंकि आप जिस वस्त्र पे सो रहे हैं वो वस्त्र अशुद्ध है। इसीलिए हमारे यहां पर यह नियम भी है कि जिस वस्त्र पे रात्रि में आप सोए, सुबह उसे बदल दो, धो उसे। है कि नहीं? गृहस्थ में रहे हैं, ज्यादा नहीं तो पति पत्नी तो एक दूसरे को गुस्से की नजर से देख ही लेते हैं, तो गुस्सा भी उस चद्दर पे सवार है जिस पे आप सोए हुए हो। आप कोई भी नोक झोंक वाली बातें करते हो, प्रेम की बातें करते हो, कोई भी व्यवहार करते हो, वो वस्त्रों पर भी असर डालता है। और ऐसे वस्त्रों पर आपका शयन होगा तो आपकी चित्त की वृत्ति वैसी ही बनेगी। इसीलिए आहार शुद्ध होना चाहिए, अपना शरीर भी शुद्ध होना चाहिए। तो जिस वस्त्र पे आप सोए वो वस्त्र शुद्ध होना चाहिए।